तो आज हम से करेंगे चिकन गोला कवाब साथी में हम चापाती बनाएंगे जो बहुत ही मज़ेके और बहुत ही यम्मी लगता है खाने में तो चले हम सीख लेते हैं ने डाएंगे और चापाती केसे बनाना है सबसे पहले आदक में और पर आडगता जी बॉलनेश्टुक्त सूछ से लन ले लिए हैं यहां यहँड़ के और फ्राइज कर लिए हैं ओः अधी किमिलए पर लिए हैंगेंगें औरża॥ हाफ टीसपून चाटमसाला लेंगे फोरा स लेड़ी हैं DO benefit मैं और इसाथ हैं नेता फिल्स रूपाम चेप रार फिल्दे सिराव हरी पाँलें सोटने स्क्राइबें WOW करद नेके इसके स्क्राइब नेके reports है मिर्च लेकैने क्वास में आल्टाइब बनते फैंस और हमारे चैनल पर अगर नहीं है तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा फैंस ताकि हमारे हर निवाने वाली वीडियो अब तक पहुंच सके तो इसी के साथ हमने सारे मसाले को चिकन मैड कर दिये हैं और अब हम थोरा सा अच्छी से मिक्स कर लेंगे चिकन के साथ तो यहां पर हमने सारे मसाले को चिकन के साथ अच्छी से मिला लिये हैं और अब हम यहां मिक्सर लिंगे पार और चिकन पिसना है तो घंसून को को पीछ चिलर हैं अब यहां पे हातों में थोड़ा सा गी और यहां पर में पहला कवाब की अगर आपके पास यह सिक नहीं है तो आप एक पैंसिल के मदद से भी एक पैन के मदद से भी गुला कवाब के बीच में होल कर सकते हैं तो फैनली हमने सारे गोला कवाब को इस तरीके से बना करके रेडी कर लिए हैं और अब हम नेक्स टैप की तरफ चलते हैं तो यहां पर हमें कराई ले लिए हैं कराई में हमने तेल को अलड़ी पहले से गरम करके रखे हुए थे और एक एक करके हमें सारे गोला कवाब को पैन अब हम इसे एक एक करके एक पिलेट में निकाल देंगे और यह देखे फ्रेंस हमारे गोला कवाव तो अब नेक्स टेप की तरफ देख लेते हैं तो यहां पर हमने एक पैन ले लिया है पैन में हम तीन टीसपून अमुल बटर एड़ किये हैं साथ ही में तोरा सा करेश किये ह अरह में दूद्र को हम लेशन के साथ अच्छे सेमीक्स कर लेंगे चली सॉस औरकर धूरा साम मिलाएंगे और हम यहां पर डालेंगे कउनAPड काली मिक्रिशकाफ आड़र औरदो छामाने उखने दूदल ले लिए थे और इसमें हमनें रोंख और इसी के साथ हम यहां पर डालेंगे हाफ टीस्पून सॉल्ट हम यहां पर हाफ टीस्पून ही एड़ कर रहें फ्रेंस क्योंकि हमने कवाब में पहले से सॉल्ट एड़ कर चुके हैं अगर आपके पास क्रीम हैं तो डाले नहीं है तो आपर दोरा सा भी पहला कर दो एक्ट करेंगे तो एक एक करके हमें सारे कवाप को पैन में अट कर देने ये साथ ही में हमने यहाँ पे दो चीज कवाप बनके रेड़ी हो गया है और हम नेक्स्ट अब की तरफ देख लेते हैं फैस तो यहाँ पे आप हम बनाएंगे चपाती तो चपादी बनाने के लिए हमने एक बॉल में दो एग को तोर के डालेंगे और इसी पॉइंट पर हम डालेंगे 1 टीस्पून सॉल्ट साथी में हम डालेंगे 4-5 टीस्पून आमुल फ्रेश क्रीम इस तरी के कामल फ्रेश क्रीम आपको मार्कीट में बहुत ही इजी से मिल जाएगा और अब हम एक चम्मच की मदस से सारे अंडे को अच्छी से मिक्स कर लेंगे तो हमारे अंडे का बेटर रेडी हो गया है और इसी पर पर हम डालेंगे तीन कप मैदा तो यहां पर आप जितन सारे आटे को मिक्स कर लिये हैं और इसी परिंट पर हम डालेंगे पानी तो पानी हम थोड़ा थोड़ा करके एड़ करेंगे एक साथ हमें पानी नहीं राली है और इस तरी के सामें आटे को मिक्स करते रहनी है तो अब हम यहां पर अपने हाथों से सारे आटे को मिक्स कर ल करने हैं पूरे ज़ला लेंगे अच्छार मैं के लेंगे एक आढ़े के रोटी सदून सेख लिए और All है आडनी, के दूसरी ज़ला है ट्वाग एन करलेंगे ते अब भेंटर अच्छी तरीके से लिए हैं और अब हम दूसरी तरफ इसी तरीके से सेक लेंगे बागी के हमारे जितने भी रोटी हैं सबको हम इसी तरीके से बना करके रेडिक करेंगे तो बहुत ही मज़े के और बहुत ही टेस्टी हमारे चापाती बने हैं और बहुत ही सॉफ्ट हमारी रोटी बनी है और यह देखे हम कवाब बहुत ही जबरदस्त बने हैं और अंदर से भी हमारे कावब बहुत है अच्छी से सीके हैं तो इस तरीके से चिकन चीज कवाब और साथी में चापाती एक वर जरूर ट्राय करिए बहुत ही मज़े के और बहुत ही टेस्टी बनता फैंस अगर आपके पास कोई गैस्ट आ जाए तो उनको भी यह रेसेपी जरूर बना कर खिलाएं तो आई होप के फैंस हमारी यह चिकन चीज कवाब की वीडियो आपको पसंद आए हो अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करिए गया सब्सक्राइब करना ना भूलें फिर मिल तर नेक्स्ट वीडियो के साथ दौाओं में याद रखिएगा तब तक के लिए अल्ला हाफीज असलाम लेकूम थैंकियो फुर वाचिंग